पतना सहित पूरे बिहार भर में जो मौसम में आई बदलाव है उसका क्या कुछ कारण है क्योंकि थंड जो है दिसंबर के महीने में जो पढ़नी थी वो उतनी कम नहीं हुए मगर जन्वरी के शुरुआती सप्ता से ही जो है थंड का जो असर बढ़ा है लोगों को परशान कर साथी साथ dense fog से भी जो है लोगों को चलने में दिकत रहे ट्रेन और प्लेन तमाम चीजें जो है लेट चल रहे हैं मौसम विवा के हमारे साथ बैग्यानिक आशिस कुमार जी है आशिस सर से हम जान लेते हैं सर यह जो परिसिती जो बदली है ठंड थोगा साइधर जन्वरी आशिसा कुछ नहीं है देखे जो अभी जो है एक स्ट्रॉंग जो हमारा डवलूडी आता है और उसके कारण जो है सो काफी बरबारी हुई है अगर बात करें तो कास्मीर और जो है विश्टर नहीमालियन पार्ट में तो उसके जो इंपक्ट में जो विंड आ रहे है न हमा जो बने रहेगी और डेंस फॉग जो है तो अगले तीन दीनों के दोरान तक आपको देखने के लिए मिलेंगे खासकर के नौर्थ बियार में और कुछ साओध बियार के विश्टर पार्ट अफ दिपार सूरज सर नहीं दिख रहा है जो है विजल्विटी भी नहीं है तो क अब जो फॉग होता है तो उसके कारण जो पर आप अपर अपर लॉर आप पर में आप देखेंगे जो जो क्लाउड का लेर बना हुआ हुआ है फॉग जो लिफ्टेड हो गया उसके कारण आपको सुर्य अपकी देखने को नहीं मिलेंगे यह है कि जब किलियर होते हैं अभ सुर्ज निकले धूप आए इसके लिए कितना इंदजार करना अभी सुला तारी के बाद से जब तापमान में देरे देरे जब इस्टरली विंड होगा हमारे यहां फ्लो होगा खास करके और तापमान जब थोड़ी देरे बढ़े उत्री होगी तब आपको थोड़ी सी जो गया है सबसे जो कम है अभी पूरे राज्य में बांका में चार्ट डिग्री और भी निया फोर पांच के करिब तो और भी जाने के स्थिति बन रही है या नहीं नियुंतम तापमान नहीं रहेगा और इसी के आसपास रहेगा थोड़ा सागले दो दिन में धिरे धिरे ग्र पूरे के कारण जो है सोरज की धूप जो है वह नहीं मिल पारी लोगों को मगर दो तीनों दिन के बाद दो तीन दिनों के बाद जो है मौसम में बदलावा आएगा और लोगों को इससे थोड़ी सी रहत मिलेगी इसे में क्या प्षाण फिरोज के साथ गौतम गौर्ण कर स जचनू जचनू पक्ना